नमस्कार दोस्तों क्या सब्सक्राइब आप सर्फ आज मैं आपको आपली कप्रियों किन-किन बीमारीयों को दूर करने के लिए किया जाता है उसके बारे में जान करेंगी तो मैं डॉक्टर सेता आपका लेव हैल्दी चनल में स्वागत करती हूं तो चलिए शुरूर करते है आपले के रस को आईवेट में उत्तम रसायन मना गया है और आपले को आईवेट में अमरत के समान भीमाना गया है अगर आप 20 से लेकर 40 समर तक आंगले के रसको समान मातरा में पाने मिलाकर खाली पेट लेते हैं तो उससे आपका respirator system यानि की आपका जो सवसंत अंतर है वह है और आपका digestive system पारचन तंतर और आपका reproductive system यानि की परचन तंतर उनमें संतुलन पिला लेता है और व्यक्ति लंबे समय कर बिना रोप के जीवन जीता है अगर आप नित्यपरती 20 से 40 अंगल आंगले के रसका समान मातरा में पाने मिलाकर खाली पेट से उन करते हैं तो आपकी आईट के साथ साथ होने वाले जो रोग हैं उनसे आपकी स्रीर की रक्षा करता है आंगले का रस आपकी आईउ को भी बढ़ाता है और मनुश्य के स्रीर में जितने भी रोग होने वाले होते हैं उनसे वह मुक्ति दिलाता है आमला सीथ विरे होने के कारण पित से होने वाले रोग जैसे की जलन, पिसाब में जलन, आपके कलेजे में जलन, पेट में दर्ड इन सब रोगों को दूर करता हैं और आईवेट के रुशार पाप पित कफ इन दीनों दोसों को सम करके रोगों को दूर करता हैं आमले करस बालों को ऐस में सफेद होने से बचाता है और साथ में अगर आपके बाल जड़ते हैं और उनकी दोथ कम है तो उसके लिए भी आमला सब्रस बहुत ही लाबकारी माना जाता है अगर आपके आपकों पर चस्मा चड़ा हुआ है और आपके आपकों में जलन है या लालिमा है तो आमला सब्रस जो है उसके लिए बहुत ही उत्तम माना जाता है अगर आप आवले के रस के साथ समाल मात्रा में अलो वीरा का रस मिलाकर सेवन करते हैं तो आपको गैस, कब्ट और एसेडिटी जैसे रोपों से राहत मिलेगी अगर आप आवले के रस का सेवन लंबे समय तक करते हैं तो आपके चहरे पर कांती भी आती हैं, यानि कि जमक भी आएगी और व्यक्ति लंबे समय तक बिना रोप के जीमन जी सकता है आवले का रस जो है अलब वीरा और आवले को मिलाकर सेवन करने से धातों जन्य रोग, इस तरी रोगों को स्वेट परदर, रख परदर, आधी रोगों से राहत मिलेगी अगर आपको हमारी यह वीडियो अच्छे लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए और बेल आइकन को दबाना मैत भूलिए ताकि आपको हमारी अगली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके जैहिन, जैभारत